नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easynaukri चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे ipl 2020 Gk। तो दोस्तों 2020 में अभी आईपीएल का तेरहवां संस्करण हुआ सऊदी अरब अमीरात में, उससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाए और हाल ही में मुंबई इंडियन ने दिल्ली कैपिटल्स को हरा के ipl 2020 का तेरहवां संस्करण जीत लिया है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे Easynaukri YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें जिससे हमारी रेगुलर नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा, because इस वीडियो की फाइल पीडीएफ फाइल आपको Telegram पे मिल जाएगी। साथ के साथ अन्य ई बुक्स 2020 भी अपडेट होती हैं, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का क्विज। तो दोस्तों ipl 2020 का तेरहवां संस्करण किसने जीता? दोस्तों आपको सबसे पहले याद रखना है ipl 2020 तो जो था ये तेरहवां संस्करण था, ये जरूर याद करना है। ये किसने जीता है? तो दोस्तों ये जीता है बेसिकली मुंबई इंडियंस ने। मुंबई इंडियंस ने किसे हराकर जीता है? तो दोस्तों मुंबई इंडियंस के जो विपक्ष में थी वो दिल्ली कैपिटल थी और मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को हराकर ipl 2020 का तेरहवां संस्करण जीत लिया है, याद रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है ipl 2020 में विजेता टीम को कितनी धनराशि दी जाएगी? तो दोस्तों ipl 2020 में अब मुंबई इंडियंस जीती है तो मुंबई इंडियंस को इसमें मिलेंगे 10 करोड़, ठीक है। और 2019 में मिले थे विनर को 20 करोड़, रनर अप को मिले थे 12.5 करोड़। और इस विजेता टीम को ipl 2020 की तेरहवें संस्करण में मिलेंगे 10 करोड़ विनर को, और जो रनर अप रहेगी यानी कि जो अभी दिल्ली कैपिटल रही है उसे 6.25 करोड़ राशि करोड़ रुपए के रूप में दी जाएगी। दिल्ली कैपिटल को मिलेंगे 6.25 करोड़ धनराशि क्योंकि वो रनर अप रही है, ठीक है। और विजेता टीम को दिए जाएंगे 10 करोड़ रुपए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ipl 2020 में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया था? तो दोस्तों आईपीएल टीम में जो ipl 2020 का जो तेरहवां संस्करण था उसमें कुल 8 टीमों ने भाग लिया था। Mumbai Indian, Knight Rider, Chennai Super King, Rajasthan RCB या रॉयल चैलेंज बेंगलोर कहते हैं हम, Rajasthan Royal, Kings Eleven Punjab, Delhi Capitals और सनराइजर हैदराबाद। ये कुल मिला के 8 टीम थी ipl 2020 में। और ये जो विजेता रही थी वो मुंबई इंडियंस इसमें रही थी, जिसमें जो रनर अप टीम रही थी वो दिल्ली कैपिटल रही थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आईपीएल की ट्रॉफी मुंबई इंडियंस ने कितनी बार जीती? महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो दोस्तों आईपीएल ने 2020 का तेरहवां संस्करण भी मिला के अगर मैं बात करूं तो आईपीएल की ट्रॉफी अब तक मुंबई इंडियंस ने 5 बार जीती है। मैं बता दूं, आप पिक में देख सकते हैं दोस्तों, मुंबई इंडियंस ने सबसे पहले जीती थी 2013 में, और उसके बाद जीती 2015 में, फिर उसके बाद जीती 2017 में, और फिर जीती 2019 में, पिछले साल भी जीती, और 2020 की भी ट्रॉफी अपने नाम की, यानी कि टोटल आईपीएल की ट्रॉफी मुंबई इंडियंस ने कुल 5 बार जीती है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
आईपीएल का पहला संस्करण कब खेला गया? दोस्तों आपको जानकारी होनी चाहिए सबसे पहले आईपीएल कब खेले गए थे। तो दोस्तों राय 2008 में खेले गए थे, ठीक है, याद रखिएगा। और 2008 में जो विजेता टीम रही थी वो राजस्थान रॉयल्स रही थी पहले ही संस्करण में। और इस बार जो खेला गया है ये आईपीएल का तेरहवां संस्करण है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, मुंबई इंडियंस के कप्तान कौन है? तो दोस्तों मुंबई इंडियंस जो कि ipl 2020 का तेरहवां संस्करण जीत चुकी है, उसके उसमें मुंबई इंडियंस के कप्तान कौन थे? तो, तो वो थे रोहित शर्मा, याद रखिएगा। रोहित शर्मा जो कि भारतीय ओपनर हैं और मुंबई इंडियंस के कप्तान भी है। ipl 2020 में रोहित शर्मा ने कप्तानी की थी मुंबई इंडियंस की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, मुंबई इंडियंस के कोच कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों मुंबई इंडियंस के जो कोच हैं वो हैं महेला जयवर्धने, ठीक है, श्रीलंका के पूर्व खिलाड़ी हैं और ये मुंबई इंडियंस के कोच हैं, ठीक है। इनका महत्वपूर्ण योगदान है ipl 2020 का तेरहवां संस्करण जिताने को, ठीक है, याद रखिएगा। और कोच महेला जयवर्धने है और कप्तान कौन है? रोहित शर्मा है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ipl 2020 गवर्निंग काउंसिल के चेयरमैन कौन है? तो दोस्तों ipl 2020 के लिए गवर्निंग काउंसिल बनाई गई थी दोस्तों। एक सुप्रीम कोर्ट की जो न्यायाधीश थे लोढ़ा कमेटी, उन्होंने बनाई थी, ठीक है। इनका नाम था, जो जज पैनल थे वो थे, उसमें लोढ़ा कमेटी बनाई गई थी। उन्होंने कहा था दोस्तों ipl 2020 जो होगी उसमें एक गवर्निंग काउंसिल बनेगी, ठीक है, और वो एक तरह की आईपीएल आयोजित कराएगी, ठीक है। तो गवर्निंग काउंसिल के बेसिकली अध्यक्ष कौन है या चेयरमैन कौन है? तो वो है ब्रजेश पटेल, याद रखिएगा। ये ipl 2020 की गवर्निंग काउंसिल थी और इसके जो चेयरमैन है वो ब्रजेश पटेल है, ध्यान रखना। अगर मैं बीसीसीआई की बात करूं, बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली। और जो बीसीसीआई होती है वही ये गवर्निंग काउंसिल बनाती है अलग आईपीएल के लिए। और ये जो गवर्निंग काउंसिल बनी थी इसके जो चेयरमैन रहे थे वो ब्रजेश पटेल इसमें रहे थे, ठीक है, याद रखिएगा। Governing council chairman Brijesh Patel, photo देख सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है मुंबई इंडियंस के सीईओ कौन है? तो दोस्तों सीईओ खासतौर से पूछे जाते हैं। तो मुंबई इंडियंस विजेता टीम रही, इसमें मुंबई इंडियंस के सीईओ कौन है? तो दोस्तों मुंबई इंडियंस के जो सीईओ हैं वो है प्रकाश अय्यर। करंटली ipl 2020 में मुंबई इंडियंस के जो सीईओ हैं वो प्रकाश अय्यर हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 का फाइनल मैच कहाँ खेला गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों ipl 2020 का फाइनल मैच कहाँ खेला गया? ये खेला गया था दुबई क्रिकेट स्टेडियम में। कहाँ पर खेला गया था? दुबई क्रिकेट स्टेडियम में ये फाइनल मैच हुआ था, जिसमें मुंबई इंडियन ने ipl 2020 की तेरहवां संस्करण की ट्रॉफी जीत ली। ये दुबई क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 किस देश में खेला गया? तो दोस्तों ipl 2020 जो खेला गया था वो संयुक्त अरब अमीरात या यूएई में खेला गया था, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, ipl 2020 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन हैं? तो दोस्तों ipl 2020 में सबसे महंगे खिलाड़ी रहे थे पैट कमिंस, ठीक है, याद रखिएगा। इनका जो बेस प्राइस था 2 करोड़ था और खरीदा गया था इन्हें 15.5 करोड़ में। तो दोस्तों कोई मुझे बता सकता है पैट कमिंस कौन सी टीम से खेलते हैं? ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताएगा। आ, आज के लिए आपका क्वेश्चन पैट कमिंस जो कि ipl 2020 में सबसे महंगे खिलाड़ी रहे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 में फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच किसे चुना गया? तो दोस्तों फाइनल मैच में जो मुंबई इंडियंस ने जीता उसमें मैन ऑफ द मैच जो रहे थे वो रहे थे ट्रेंट बोल्ट, न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं ट्रेंट बोल्ट और ये फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच चुने गए थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 में मोस्ट सिक्सेस का अवार्ड किसे मिला, जिसके सबसे ज़्यादा सिक्स हैं? तो मोस्ट सिक्सेस का अवार्ड जो दिया गया वो ईशान किशन को दिया गया, याद रखेगा। ईशान किशन को मोस्ट सिक्सेस का अवार्ड दिया गया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड किसे मिला? तो दोस्तों आप देख सकते हैं इनका जो नाम है जोफ्रा आर्चर, और कमेंट में मुझे एक क्वेश्चन का आंसर बताइए ये किस देश के खिलाड़ी हैं जोफ्रा आर्चर। और हाल ही में जोफ्रा आर्चर को ipl 2020 के 13वें संस्करण में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड मिला है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड किसे मिला? तो दोस्तों फाइनल में प्लेयर ऑफ द सीरीज का भी अवार्ड दिया गया, तो man of the match Trent Boult को मिला और प्लेयर ऑफ द सीरीज ये भी जोफ्रा आर्चर को मिला, याद रखिएगा। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर भी थे और साथ के साथ प्लेयर ऑफ द सीरीज का भी इन्हें अवार्ड मिला जोफ्रा आर्चर। और मुझे बताइए किस देश के खिलाड़ी हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 की ट्रॉफी मुंबई इंडियंस को किसने सौंपी? तो दोस्तों ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मुंबई इंडियंस को ट्रॉफी किसने दी? तो आपको पता है सौरव गांगुली ने दी। बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली और सौरव गांगुली ने ये 13वें संस्करण की ट्रॉफी मुंबई इंडियंस के हाथ में थमाई, सौरव गांगुली ने, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 में गेम चेंजर का अवार्ड किसे दिया गया? तो गेम चेंजर का जो अवार्ड मिला आप देख सकते हैं फ्रेंड, के एल राहुल को मिला। के एल राहुल, राहुल को ipl 2020 के 13वें संस्करण का गेम चेंजर अवार्ड से नवाजा गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ipl 2020 में किस टीम ने फेयर प्ले अवार्ड जीता? तो दोस्तों ये अवार्ड भी जीता मुंबई इंडियंस ने। मुंबई इंडियंस ने ट्रॉफी तो अपने नाम की, साथ के साथ फेयर प्ले का अवार्ड भी ले लिया। तो दोस्तों मुंबई इंडियंस ने फेयर प्ले अवार्ड जीता, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ipl 2020 में इमर्जिंग प्लेयर कौन रहे? तो दोस्तों इमर्जिंग प्लेयर जो रहे थे वो डेविड पडिक्कल रहे थे, ठीक है, याद रखिएगा कौन रहे थे, डेविड पडिक्कल रहे थे, ठीक है। और दोस्तों मुझे कमेंट में ये बताइएगा डेविड पडिक्कल आईपीएल की कौन सी टीम से खेलते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइए। डेविड पडिक्कल जो कि इमर्जिंग प्लेयर के रूप में चुने गए थे, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ipl 2020 में पर्पल कैप किसके पास थी? ठीक है, पर्पल कैप से क्या मतलब है दोस्तों, ये भी मुझे कमेंट बताएगा। आईपीएल में पर्पल कैप किसे दी जाती है? तो दोस्तों कगिसो रबाडा, मैंने हिंट दे दी, कगिसो रबाडा। ठीक है, अगर ये आप जानते हैं बैट्समैन है, बॉलर है, ऑलराउंडर है, इनकी क्या योग्यता है मैच में, ये क्या करते हैं, बैटिंग करते हैं या बॉलिंग करते हैं, इससे आप लगा सकते हैं। और पर, पर्पल कैप उसी क्षेत्र में दी जाती है। ठीक है, अगली वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगा जो आप कमेंट करेंगे उसका आंसर। ठीक है, कगिसो रबाडा को पर्पल कैप मिली या पर्पल कैप इन्हीं के पास रही थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ipl 2020 ऑरेंज कप किस खिलाड़ी पर रही? तो दोस्तों ऑरेंज कप जो दी जाती है वो मोस्ट रन के लिए दी जाती है, केएल राहुल को मिली है, याद रखिएगा केएल राहुल को ऑरेंज कप मिली हुई है। और ये फ्रेंड बेसिकली जो मोस्ट रन्स होते हैं ना वो केएल राहुल के ही नाम थे, इसलिए उन्हें ऑरेंज कप दी गई। ठीक है, याद रखिएगा ऑरेंज का ipl 2020 के तेरहवें संस्करण की जो ऑरेंज कप है वो केएल राहुल के ही पास रही। ठीक है, और दोस्तों अगर मैं इसका आंसर बताऊं ipl 2020 के पर्पल कैप का, तो इसका जो आंसर था वो कगिसो रबाडा था। ठीक है, पर्पल कैप बेसिकली जो मोस्ट विकेट टेकर होता है ना उसे मिलती है। ठीक है, जो सबसे ज़्यादा विकेट ले, मोस्ट विकेट। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। काफ़ी ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे इंपॉर्टेंट थे जिन्हें आपको जानना चाहिए और एग्जाम की दृष्टि से भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आईपीएल से रिलेटेड जीके थी दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का फ़ायदा ले सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।